आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल हिंदी विद रिचा में जैसा कि आप लोगों को पता है जो हमारे चैनल को फॉलो कर रहे हैं हमारी चल रही है यूजी सी नेट हिंदी की यूनिट छे और हमने अभी तक यूनिट छे पर दो किलास ले चुके हैं उनमें हमने क्या क किया तह पर आपको बता देती हुँ हमारे स्लीवस में अपने का लिचा अपनी ॉपनियासद क का जो तो आज हम बात करेंगे इनके राइटर की, अभी तक हमारी एक भी किलास इनके राइटर पर नहीं हुई है, ये भी मैत्पुन है, होता क्या है, जो एद्जाम में आपकी विधा लगी रहती है, जैसे इंदी उपनियास नाटक कहानी, तो वे उपनियास तो मैत्पुन हो जात कि ये श्रीला सुकल का उपनियास है या नहीं, और उनका काल करम, उनके उपनियास का, हम बहुत बच्चों का मैसी जाता है, और पूछते हैं, काल करम वाली कोसन गलत होते हैं, हम क्या करें, तो आप ऐसी छोटे-छोटे भागों में डिवाइर करकर, काल करम वाले जो कोसन आ रहा है, मैं जो आपको करवा रही हूँ, यूनिट वाइज वो मैं इसलिए करवा रही हूँ, कि ताकि जो एज़ाम में बिल्कुल में चीज़ है, वे आपकी रहें नहीं जाए, मैं पहले पीवाई क्यू देखती हूँ, दो तीन साल के किस तरह के कोसन पूछे जा रहे ह फिर उसके आधार परी मैं डिसाइड करती हूँ, कि हमको क्या पढ़ना चाहिए, तो आज हम सुरू करेगे अपने जो राइटर है उनकी, तो सबसे पहले हम इनका कालकरम देख लेते हैं, कालकरम हमने पहली क्लास में भी देखा था इन राइटर का, लेकिन आज हम फिर से देखे गे, ताकि हमारा रिवीजन हो जाए, मैं आपको बार-बार कहती हूँ कि कभी भी जादा परना मेटर नहीं करता, भले ही आप कम चीजे परें, लेकिन उनको बार-बार रिवाइज कर ले, क्योंकि होता क्या है, हमारे जो हम कम चीजे परते हैं, लेकिन जब जादा जो हम रिवाइज कर लेते हैं, तो ये मानकर चलिए कि आपकी वे चीजे गलत नहीं होनी चाहिए, उन टोपिक से कोसान आता है, तो आपका सही होना चाहिए, तो आज हम देखें कि आप सबसे पहले इनका काल करम, गोरिदत का 1836 समय है, सिरी निवास दास 1850, प्रेम चंद 18 1880, यसपाल 1903, हजारी परसाद्वेदी 1907, अग्ये 1911, भिश्मसानी 1915, अमरितलालनागर 1916, फनिश्वनात रेनू 1921, कृष्णा सोपती 1925, स्री लाल सुकल 1925, जगदीश चंद्र 1930, मनु भंडारी 1931, मुझे उमीद है कि अभी तक आपको ये काल करम याद हो चुका होग उनका समय याद हो चुका होगा, यदि अभी तक नहीं हुआ है, तो एक काम कीजिए, एक टेबल बना लीजिए, उसमें इन तेरा उपनियास का काल करम लगा लीजिए, उपनियास कार का, और जहां पर आप पढ़ते हैं, सामने चिपका लीजिए उस पेज को, तो बार बार देखे के, तो आपके जो काल करम है, दिमाग में बैट चाहेगा, आप पढ़ना सुरू करते हैं, जैसा कि मैंने बताया, आज हम जो है, उपनियास कार को ही पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले, देखो, मैंने लाइन वाई जी रखा है, जैसे इस करम में आना, ऐसी ही मैंने र राइटर रखे हुए, तो सबसे पहले हम दो राइटर की बात करते हैं, गोरिदत और लाला सिरी निवास दास, इनके बारे में इनके एक-एक उपनियास ही है, जो हमारे स्लेवस में लगे है, तो इनमें जो देखने वाली बात है, यह है कि किसने इन उपनियास को पर्थम माना है, तो यह टेवल है, मैं आपको यह पेज बता देती हूँ, यह किस बुक का पेज है, यह जो हमारी पांडे वाली बुक आती है, वन लाइनर, मैंने महीं से यह पेज रखे है, बलकि आने वाले मैंने पाच्छे पेज उसी बुक के रखे है, कुस पेज मैंने रामचं दास्थ की प्रिक्सागर्यू कि की की इसको पर्तम उपनियाँस किसने कह ता तो शीरी रामेचंदर शुक्रु conventions दोनों पोविट रखना इसमें एक तीसरा पोविट भी तो पेपर में दोनों पनीयास है तो आपके लिए ज़्याद़ा मैद्पुन हो जाते हैं आचारे रामचंद्र सुक्र ने लाला स्री निवास दास किरित परिक्सा गुरु को अंग्रेजी के ढंका हिंदी का पहला मोलिक उपनियास माना है यह हमने कल जब हमने रामचंद्र तीवारी की वुक्से पढ़ा था महापर भी मैंने आपको बताया था यह पॉइंट इंपो प्रेमचंद्र की और उनके उपनियास के बारे में हम पढ़ना सुरू करेंगे यह भी पेज जो है पांड़े वाली बुक्का है सुरू से ही देखते मुनसी प्रेमचंद्र का मूल नाम धनपत राय था किंतु वे बदलकर किंतु वे नाम बदलकर नवाब राय बनार्सी के नाम से लिखते थे धनपत राय को प्रेमचंद्र नाम उर्दू के लेखक दया नारायन निगम ने दिया था जो प्रेमचंद्र नाम दिया था वो किस ने दिया था यह दया नारायन निगम ने दिया था याद रखेगा वैसे बहुत नूर्मल चीज़े यह सब को पता होती यह एंटी इतना भी जी कोशन नहीं पूछेगा हाँ पर जो मैत्पून है यह उपनियास मैत्पून है लेकिन एक वरा हम सब पॉइंट पढ़ते हुए चलते हैं ताकि हमारा रिवीजन हो जाए प्रेम चंद को उपनियास समराट के संग्या बंगला कथाकार सरचंद्र चर्टोपाध्याई ने दिया था यदि एंटी ऐसे कोशन पूछता है कि प्रेम चंद नाम जो है उर्दू के लेकर दिया नारायन निगम ने दिया था इस तरह के तीन-चार पॉइंट बनाकर दे देगा तो मैत्पून हो जाता है वैसे सब को पता होता है कि जो प्रेम उपन्यास का उनके दुवारा किया गया हिंदी रुपांतर निम लिखी थे जो प्रेम चंद ने मूल उर्दू में उपन्यास लिखे थे उनका बाद में हिंदी रुपांतर भी किया था तो यहां पर वे उपन्यास यहां पर दिये हुए दोनों नाम मैत्पून है उर्दू में रुपांतर किया था 1905 में आगे हम खुर्मा वे हम सबाब 1906 फिर हिंदी में प्रेमा नाम से लिखा था याद रखेगा 1907 में किस्णा इंपोटेंट गवन का नाम बरबाब पूछा जाता है कि उर्दो में इसका नाम क्या था तो या रखेगा किसना नाम से कब लिखा था 1931 में जल्वायई रिषाण इंपोटेंट 1912 में लिखा था और फिर इसका हिंदी रुपांतर वर्दान के नाम से किया था 1921 में बाजारे हुसन 1917 में लिखा था और इसका जो हिंदी में रुपांतर किया था वो किया था सेवा सदन नाम से 1908 में वेरी वेरी इंपोर्टेंट है शेवा सदन फिर एक गोसाई आफियत यह जो हिंदी में लिखा था प्रेमस नाम से 1922 में फिर चोगाने हस्ती रंग भूमी के नाम से हिंदी रुपांतर क्या था 1925 देखो मैं आपको बता देती हूँ प्रेमचंद आपको भी पता है कितने मैं अगर कोई हिंदी से भी नहीं है मतलए हिंदी साइट नहीं है उसको भी प्रेमचंद का नाम पता रहता है बहुत परसीद है तो इनकी तो आपको सभी रचनाय सन सहीत याद रखनी परेंगी जैसे इनके उपनियास है इनका आपको सन भी याद होना चाहिए काल करम बहुत जाता है अब देखते हैं के पर्थम उपनियास के बारे में असरारे माविद प्रेमचंद का पर्थम उपनियास है अगर आता है प्रेमचंद का पर्थम उपनियास कोन है तो असरारे माविद लेकिन सेवा सदन प्रेमचंद का पहला प्रोड हिंदी उपनियास यानि हिंद लीगमें वे पहले उपनियाश काया कल्प में लिखा लगई किया गया वो उपनियास कौन सा था काया कल्प का समया 1926 याद रखेगा कन्फ्यूज मत होएगा पर्थम उपनियास को लेकर आगे चलेगे सन 1907 इसभी में प्रेम चंद ने रूर्खी रानी नामा एतियासिक उपनियास की रचना की आगे चलते हैं अब यहाँ पर जो है इनके उपनिय जो यहाँ पर ज्यादा मैत्पून हो जाता है इनका कालक्रम नोर्स कर लीजेगा नोर्स बनाते हुए चलेगा और इनकी विश्यवस्तु भी दी हुई है सबसे पहले देखेगे देविस्थान रहस्य का 1905 समय है मंदिरों और तीर्थ इस्थानों में फैले भिष्टाचार पाखंड की आलोचना प्रेमा 1907 हिंदों में विद्वा विवा की समस्य का चित्र है सेवा सदन 1968 वैस्य जीवन पे लिखा गया उपनिया से वेरी वेरी इंपोटेंट है इसकी विश्यवस्तु भी याद रखे गया वर्दान 1921 प्रेम एवं विवा की समस्य का चित्र है प् पुनर जनम की धारना पर समाज सेवा राजा के अत्याचार विलास एवं सच्चे प्रेम का चित्र है देखो मैंने आपको पहले ही बताया और एक बार फिर बता देती हूँ यह सभी उपनियास इनका काल करम आपको याद रखना परेगा क्योंकि प्रेम चंद के उपनियास इसकी विशेवस्तों भी देज अबम अनमेल विवा की समस्य का चित्र गवन 1931 करम भूमी इंकी मतलब जो है विशेवस्तों भी इंपोर्टेंट याद रखेगा दलित किसान उत्थान की कथा है इसमें आज जाम में पूछा भी गया था प्रेम चंद के किस उपनियास में ह होदान सबको पता है इसमें कहने वाली बात ही नहीं है यह तो इंपोर्टेंट है फिर एक कोशन यह भी बनता है कि प्रेम चंद का कौन सा उपनियास अधुरा है तो याद रखेगा मंगर सुत्र 1948 तो देखो इसमें आपको करना क्या है सबसे पहले प्रेम चंद लिख लेन देखो मैंने आपको पताया उपनियास आपको सभी याद होने चाहिए जो राइटर हमारे सलेवस में लगे है उनके सभी उपनियास याद होने चाहिए उनका कालकरम याद होना चाहिए अगर मान लिजए आपको एक एक उपनियास का समय याद नहीं रहता तो इनका कालकरम जरुर याद कर दीजियेगा चलते हैं आप यस्पाल के तरफ यह जो है परगति वादी विचार धारा के उपनियास कारों में माने जाते हैं यस्पाल पहले तो यह याद रखेगा किसरे के विचार धारा कैते परगति वादी अब इनके उपन्यास देखेगे, दादा कामरेट 1941, देश-द्रोई, 1943, दिव्या, 1945, पार्टी कामरेट 1946, मनुष्य के रूप 1949, अमीता, 1880 का उपन्यास हैं इनका 1956. जूटा सच आपको पता ही है इनके दो भाग है और जो है यह विवाजन पर लिखा गया है इंपोर्टेंट है यह तो इंपोर्टेंट है क्योंकि हमारे स्लेवस में लगाई से तो हम डिटेल में पढ़कर आ चुके है 12 गंटे 1962 अफसरा का सराफ 1965 क्यों फसे 1968 मेरी तेरी उसकी बात का आपको असाओं रखना होगा बागी आप जो है यह सबाल के उपनियाज का जो है कालकरम याद कर ली जेगा की कौन से पहले आता है और कौन सा बात में फिर एक पोइंट है जिनको हम पर चुके हैं कि जोटा सच के दो भाग है पर्थम भाग का नाम है वतन और देश दूसरे भाग का नाम है देश का वविश्य आगे चलते हैं आगे हम देखे कि अजारी परशाद दुए दिए इनके भी आपको समय 1963 पुनर्नवा 1973 अनामदास का पोधा 1976 यह ब्याद रखेगा इन गरंद का आधार ग्याद था जैसे चार्चनलेक राजा सात्वान और चंदर लेखा की फिर पुनर्नवा में लोडी कायन अनामदास का पोधा चांदोग्य एवं ब्रेद दारन्यक यह सब आपको याद र पिस सती का चितरन है 12 बी से 13 सताब्दी के सांस्किर्टि एवं में राजनेतिक स्थिति का चितरन है यह भी इंप्रेज आहां आमदास का पोधा प्रोधा में किस उप का आपनिस्धिक यूपका वर्नन यह आerdaman ओगी मिलान में पूछा जा सकते हैं चार उपनियास दे दें और ब्रावरबर में दें इनका आहार वि fajक करना होगा और हजारि True to ų रोवाएदी का चार उपनियास या दोने चाहिए उनका काल करम उन चाहिए उनका समय याद होना चाहिए, और उनकी विसवस्तु याद होने चाहिए, चाहिए तो आप एक जंगे नोट करते हैं चले कि आपको किस राइटर की क्या-क्या चीज़े याद करनी है, आगे चले गे, आगे अगे, अगे के तीन उपनियास है और टीनोगी बड़े पर्सिद उपनियास है तो उसमें कोई मतलब यह इन्य वैसा तो याद ही रहते हैं तीनों प्रणियास देख लेते हैं जैनेंद्र ने सच्ची दानन हीरानंद वातस्यान को अग्या नाम दिया था यह सब भी फिर यह तीन पॉइंट हैं यह हम देख लेते हैं अग्या के अनुसार सेखर की खोज अंत्य तो गत्वा सवतंत्रिता की खोज इंपर्टेंट्र कोटेशन पूछी जा सकते हैं फिर यह तो हम देखी आयते पीछे हमने जब सेखर एक जीवनी उपर नियास पर आता कि इस किस रचना का प्रवाब माना जाता है फिर एक पॉइंट है आलोच को ने सेखर एक जीवनी के आलोचना परिकास मान पुच्छल तारा कहकर की है तो इसमें जो आपको इंपर्टेंट है यह आपको तीनों पॉइंट याद रखने और यह कोटेशन याद रखने यह हम परग रखना मिलाकर जैसे और किसी उपर्णियास कार की रचना मिलाकर पूछ लिया जाता है समय तो आपको इनका सन भी याद करना होगा और विस्वस्तों भी आद करनी होगी आगे चलते हैं आगे देखेंगे विसमसानी के अपनियास यहाँ पर इनका जो सबसे पहले है वो है जोरो का कडिया तमस इंपर्टेंट है बसंती 1980 इसका समय भी आद कर लिजेगा क्योंकि जो है हाईर वाले जाम में बसंती उपनियास लगा होगा है तो हो सकता है समय पूछ ले तो याद रखेगा मयादास की मारी 1988 कुंतो 1993 निरो निली मानिलोफर दो हजा इसमें देखो एक तो आपको जो याद रखना है तो यह तो आपको याद रखनी है तमस उपनियास यह तो पाठ्टे करम में लगा है इसकी विसमसानी के सब भी उपनियास आपको याद होने चाहिए कि कौन सा इनक काल करम आपको याद होना चाहिए आपको पता होना चाहिए करिया उपनियास पहले आएका यह तमस पहले आएका इतना आपको याद करना है विसमसानी के उपनियास में आगे चलेगे आगे हम अमरितलाल नागर के उपनियास देखेगे इनका जो पहला उपनियास है महाकाल इंपोर्टेंट है समय वियाद रखेगा बंगाल के अकाल पर लिखा गया उसका चित्रन इसमें है उससे पहले एक पॉइंट है यह देख लेते हैं अम्रित लाल नागर के अपनियासों को राम विलास सर्मा ने हिंदी के गैर मानक रूपों का पिटा रहा है तो मैं आपको बता देती हूं यह वाला कोसन अभी तक नहीं आया किसी भी एज्जा में जितने कोसन पेपर में देखे हैं तो उमीद है कि आने वाले समय में यह कोसन नहीं तो याद रखेगा कि अम्रित लाल नागर के अपनियासों को किसने हिंदी के गैर मानक रूपों का पिटारा का है राम विलास सर्मा ने क्योंकि आपको पता है राम विलास सर्मा भी एक भोती परसिद आलोचक है तो यह कोटेशन जो है यह पॉइंट जो है आतपुर्ण नहीं है if importantщё 56 वि शब्षतोब्याद रखेगा सत्रंज के मुरे इंपर्टेट है विश वस्थी इंपर्टेंट है सवाघ्यनूपूरे इंपोर्टेंट उनिस्टो साथ अम्रित और विस्ट इंपोर्टेंट है साथ गुंडट पाला मुखरा इंपोर्टेंट और इसका विशवस्तु भी याद रखेगा मस्लू बेगम के नारी इरिद्य का चित्रा एक दन एमसर ने इसको मिश्कीप कर सकते हैं बस यह काल करम में आपको याद होना चाहिए आगे मानस का अंस वेरी वेरी इंपोर्टेंट है नाच्चो बोत गोपाल इसकी विशवस्तु बड़ी इंपोर्टेंट है याद रखेगा घंजन नयान समय याद रखेगा 1981 सूर्दास के जीवन पर है इंपोर्टेंट है बिखरेतिन के 1982 अगनी करबा 1983 करबट 1985 पीडिया 1990 तो आपको क्या करनाइस में एक बार में इंपोर्टेंट बता देती हुँ जो एक तो आपको इनका कालकरम याद होना चाहिए सम्मे किन किन उपनियास का याद होना चाहिए माकाल विशवस्तु याद होने चाहिए बूद और समुद्र सन भी और विस और साथ कुंडट पाला मुख्रा आगे फिर मानस काहंस नाच्यों गोतकोपाल खंजन नियाद इनके आपको जो है समय वियाद होना चाहिए और विसेवस्तों भी बाकि जो आपको कालकरम याद होना चाहिए फनिश्वनात रेनू इनके जो सबसे पहले हैं पर जो दो तीन पॉइंट उनको देख लेते हैं अग्ये ने रेनू के उपनियासों में एक अखंड मानवी विश्वाज के चिंगारी सुलक्ति देखी है पनिश्वनात रेनू अपना साइतिक गुरू किने मानते हैं बंगलो उपनियास कारते हैं शत्री नात उनको जो आपना गुरू मानते हैं फनिश्वनात रेनूief मैला उचल, IMPORTANT है, मेरी गिंज गव करता है परति परिकथा भी आद रखे हिंगा किसी जाँ की कता है क्ई बार 3-4 उपनियास को नाम करें किसी जाहर पूछा तो मिलान वाले में पूछा जा सकता है ठीक है दोनों याद रखेगा मेरी गंजी तो याद भी रहता है और याद रखना पड़ेगा क्योंकि हमारे जो है सलेवस में लगा हुआ है फिर देरिकतपा जुलूज कितने चोहराई पर्टु बाबरोर रामरतन राय एक चीज या रखेगा कि जो रामर नो apple पन्यास यानी अधूराव पन्यास पीछ प्रेम चंतर देखा मंगर सुत्रों यहां पर मनें फर नफरनाद रेइनू को पन्यास अधूरा कों सा है राम रतन राय इट देखा को पन्यास तो सभी के याद होने चाहिए कि कि कौन सा किसका उपर्रणियास्स है लेकिनर आ आपको यह नहीं कि जैसे यहां पर इतने उपनियास सब का समय याद करना है नहीं जो मैत्पून है जो अलग से पूछे जा सकते हैं कि इस उपनियास का समय क्या है बस उन्हीं का याद करना है ठीक है तो इनका जो है काल करमा प्याद कर लीजेगा दोनों गाउं की यह याद क कर लीजेगा मेरी गेंजब्रानपूर और मैलाचल का समय वो तयाद करना ही है क्योंकि वो तो हमारे स्लेवर्स में है आगे चलते हैं आगे किर्षना सौपती इनके जो है उपनियास है पाच उपनियास यहां पर पांडे वाली बुक में मिलते हैं लेकिन जब हम आगे देखे के कौन कौन से उपनियास है सुरज मुखी अंदेरे के 1922 जिन्द की नामा 1989 दिलोदानिश उपनियास में समय सर्गम 2000 गुजरात पाकिस्तान से गुजरात हिंदुस्तान 2017 चन्ना 2019 तो जो है क्रिषना सौपती के 6 उपनियास है यह पेजर रामचन तिवारी का मैंने यहां प यहां पर मैंने पेज इसलिए रख दिया क्योंकि पांडे वाली बुक में जो है महील उपनियास का जितनी भी है उनके उपनियास की विशेवस्तो नहीं दी हुई है तो इसलिए मैंने रामचन तिवारी की बुक से रख दिया है किर्षना सौपती के सभी उपनियास की आप जानते हैं किर्षना सौपती जो है आपके पाठ्ठकरम में इनके उपनियास लगे हुए है तो इसी तरह के कौशन पूछे जाते हैं इसका आंसवर तो बन हो जाएगा लेकिन यहां पर मैंने जो यह रखा कौशन यह बताने के लिए रखा कि जो हमारे स्लेवस में से वस्तुभी याद होनी चाहिए आगे चलते हैं आगे स्रीला सुकल के उपनियास हैं यहां पर इनके उपनियास है सूनी घाटी का सूरज अग्यातवास 1962 रागदर्वारी 1968 सीमाई टूटती है 1973 मकान 1976 पहला पराब 1976 दोनों 1976 में मकान भी पहला पराब भी विस्रामपूर का संथ 1998 देखो अगर हम विसेवस्तो की बात करें तो एक तो आपको यह पहले उपनियास की विसेवस्तो याद रखनी पड़ेगी सूनी घा कालकरम आपको याद होना चाहिए फिर यहां पर बात करते हैं कि पॉइंट था सिरिला सुखल और अमरकांत को सन्युक रूप में सन 1911 का भारते ग्यानबिट पुरसकार प्राप्थ यह जब हम पुरसकार पढ़ेगे जब देख लेगे यहां पर लिखा हुआ था आगे चलेगे जगदीत चंद्रमाथुर इनके उपन्यास की तीन चार उपन्यास है जिनके आपको विश्यवस्तु वियाद रखनी होगी यादों का पार धरती धन्य अपना इंपोर्टेंट है आधा पुल 1973 कभी न छोड़े खेत मुठी बर कांकर इंपोर्टेंट है नरगına उपन्यास है ये ảधरती धन्य अपना उपन्यास का विशतार है तो इंपोर्टेंट है पूछा जा सकता है कि जगदी सद्र के कौनके उपन्यास में धरती धन्य अपना उपन्यास का विश्तार है और आपको तीन-4 ओकसन देगे गेगे, तो आपको कंफ्यूज नह होना है याद रखेगा नरग कुंड में वास लाटकी वाफसी जमीन तो अपनी ती व्यारी इंपोटेंट रहे दली जीवन पर लिखा गया मैंने आपको कल भी कहा था कि आप दली जीवन पर और देश विवाजन पर आधारी जितने उपनियास है उनके एक सूची बना लीजि आपको विशेवस्तु याद रखनी है मुठी बर कांकर की नरग कुंड में वास की जमीन तो अपनी थी इन चार उपनियास के आपको विशेवस्तु याद रखनी है बाकि आपको कालकरम इनका याद करना ही होगा आगे मादेई वर्मा मादेई वर्मा के दो अपनियास है माँपर बंको का लुब्हूटारी मारा पैसा कि मैंने आपको बताया का वाली बुक में जो महील अपनियास का रहे हैं उनके लिए हुए लेकिन जो हमारे सेखे थो अमेने में इस हैं शिपलाब बन्रा Lima और ऑधाम में लगा हुआ है तो एक बार इसके उपनियास की विशेवस्तों देख लेते हैं मां बोजे एक राजनेतिक उपनियास माना गया है इसका परिवेश व्यक्तित्व याफ पारिवारिक नयोकर सामाजिक है विशेशर नामक एक पिछली जाती के युगक की हत्या हो जाती है इस में आपको याद रखना है यह पनियास की स्तरे का राजनितिक उपनियास है और जो स्लेवस के नाम है इनको याद चेरे रहांके लगे ते उनके हमने बात कर लिए हमारे अुप्णियास हीमारे हैं मैं जो है न्युक्रों के इनके चृश्व बना ले और इनका मिलाफा ऑस् यूनिट 6 से जितनी कॉसन आएगे आपके 80% कॉसन सोल्व हो जाएगे जो एक दो पॉइंट मुझे लगता है कि रह गई है या मुझे लगता है कि एक बुकिमे में एक बार चैक कर लूँगी तो जब मैं मैं मेराथन किलास करवाओंगी तो उसी में में वेप पॉइंट भी अभी हिंदी उपनियास पर हमारी दो किलास होनी है एक तो मैराथन किलास होगी एच जाम डेट आने की बाद और एक मैं आपको MCQ भी करवाओंगी ताकि आपको पता चले कोसन कैसे बन रही है लेकिन आपको क्या करना है पहले ये तीन किलास के अच्छे से नोर्स बना लेन काफी स्टुटेंट का मैसेज आया था पीरियेप के लिए कि हमको इनकी पीरियेप दे दीजिए तो आज जो है हमारी तीनों किलास कंपिलीट हो गई तो मैं आज हमारे ये टेलीग्राम चैनल है इस पर जो है ये पीरियेप भीज दूँगी एक बार आप मुझे कमेंट करक मैं करबें के लाँगा या नहीं तो ही मैं करवाँगी क्योंकि ऐसे कोई फायदा नहीं कि मैं कर वहों और आप लोग नहीं मैं सब्सक्रेम्द कर दिएकGS करूँएर आप मुझे कमेंट करकर मारे भीदिए पसंध आ रही है रैसे मैं आपको धन्य नवाद भी कौऊंगी कि जो मैंने रामचन तिवारी की बुक से उपनियास करवाई उस पर आपने काफी अच्छा रेस्पोंस दिया है तो उसके लिए आप लोगों को धन्यवाद अगर आपका रेस्पोंस अच्छा है तो मैं आगे भी नाटक भी करवाऊंगी रामचन तिवारी की बुक से भी और ब कैसी लगी लाइक सब्सक्राइब कर दीजेगा अगर वीडियो अच्छी लगी यूजफू लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और अपने दोस्तों में सेयर कर दीजेगा जो यूजशी ने टैज जाम की त्यारी कर रहे है धन्यवाद